मुझे बनाया है मुस्ताक जी ने, आप भी इस तरीके से बना सकते हो। मुझे बनाया है मुस्ताक जी ने, आप भी इस तरीके से बना सकते हो।
जिस वीडियो को अभी आप लोग देखे हो, अगर आप लोग भी सोच रहे हो इसी तरह का एआई वाले वीडियो बनाना, तो सही वीडियो पे आप क्लिक किए हो। इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। आज के वीडियो में बताने वाले एआई वाले वीडियो आप अपने स्मार्टफोन से किस तरीके से बना सकते हो और एआई वाले वॉइस को किस तरीके से जनरेट किया जाता है, एआई वाले जो इमेज होता है, फोटो होता है, वो बगैर कॉपीराइट वाले इमेज फोटो, एआई वाले जो फोटो होता है वो कौन सी वेबसाइट से डाउनलोड किया जाता है और कौन सी वेबसाइट से इसका वॉइस जनरेट किया जाता है, हर प्रोसेस में इस वीडियो में आप लोग को दिखाने वाला हूँ, समझाने वाला हूँ। इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। अगर आधा अधूरा वीडियो अगर आप छोड़ के जाते हो तो एआई वाले वीडियो आप सही तरीके से जो वीडियो आप शुरुआत में देखे हो उस तरीके से वीडियो आप अपने स्मार्टफोन से नहीं बना पाओगे। तो पूरा प्रोसेस जानने के लिए हमारे साथ वीडियो में एंड तक बने रहे। चलो मोबाइल के स्क्रीन पे चलते हैं, हम आपको दिखाते हैं एआई वाले वीडियो किस तरीके से बनाए जाते हैं, इसका वॉइस कैसे जनरेट किया जाता है, इमेज कैसे डाउनलोड किया जाता है और कौन सा वेबसाइट से डाउनलोड किया जाता है। हर प्रोसेस आपको इस वीडियो में देखने को मिलने वाला है। तो पूरा वीडियो को एंड तक देखते रहिए। अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करना, इस चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को ऑल पे सेट कर देना। इस चैनल पे हमेशा आपको यूट्यूब से रिलेटिव जानकारी देखने को मिलता रहेगा।
तो एआई वाले वीडियो बनाने के लिए सबसे पहले आपको इमेज डाउनलोड करना पड़ेगा। तो इमेज डाउनलोड करने के लिए चलते हैं हम गूगल क्रोम ब्राउज़र में। तो यहाँ पे हम आ चुके हैं गूगल क्रोम ब्राउज़र में। तो यहाँ पे ध्यान से देखना आपको, सर्च बार में सिंपली से यहाँ पे हम सर्च करते थे Lexica dot com, Lexica dot com आपको लिख के यहाँ पे सर्च कर देना होगा। जैसे यहाँ पे आप सर्च करोगे तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए जितना भी एआई वाले जो जनरेट फ़ोटो होता है हर फ़ोटो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। आपको यहाँ पे जिस फ़ोटो को लेना है अपने एआई वाले वीडियो में, जिस करेक्टर में आपको जिस फ़ोटो को लेना है, जिस फ़ोटो को आपको ऐड करना है, हर फ़ोटो यहाँ से आप उठा सकते हो, यहाँ से आप ले सकते हो। तो चलो इस फ़ोटो पे हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद और भी फ़ोटो इसमें से यहाँ पे सर्च करके भी आप, आप लोग यहाँ पे सर्च करके भी निकाल सकते हो, देख सकते हो। कुछ इस तरह का एआई वाले वीडियो का इमेज आप यहाँ से लेक्सिका डॉट कॉम वेबसाइट से आप यहाँ पे ले सकते हो। सिंपली सी जैसे आप फोटो पे यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे यहाँ पे जैसे क्लिक करोगे तो फोटो आपका डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद पहला काम हो चुका है कि आप कौन सा एप्लीकेशन, कौन इस वेबसाइट से आप अपने एआई वाले वीडियो के लिए इमेज डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, फिर से सर्च बार में आना है।
सर्च बार में आने के बाद यहाँ पे जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो ये वेबसाइट है ना, ये वाली वेबसाइट। तो चलो इससे पहले हम दिखाते हैं कि वॉइस आपको कौन सा लेना है। तो सबसे पहले आप अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र में आते हो। चलो हम बैक कर देते हैं यहाँ पे। तो बैक कर दिए, सर्च बार में आते हैं। सर्च बार में आने के बाद यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारे हम यहाँ पे सर्च करके रखे हैं। तो यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से क्या लेना है, मोटिवेशन, यानी मोटिवेशन। देखिए यहाँ पे मोटिवेशन वाले सेक्शन में हम आ चुके हैं। यहाँ से जो हमें वॉइस बनाना है यह के लिए जो वॉइस जनरेट करना है, तो यहाँ से आपको, यहाँ से देखिए बहुत सारे यहाँ पे पेज मिल जाता है। यहाँ से किसी पे भी आप क्लिक करके यहाँ से मोटिवेशन, मोटिवेशन लाइन ले सकते हो अपने वीडियो का वॉइस के लिए। तो चलो ये यहाँ पे आ चुका है, ये रहा हमारा। तो चलो हम थोड़ा नीचे चलते हैं, देख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हो। तो चलो इसको हम यहाँ पे कॉपी कर लेते हैं। इसको हम यहाँ पे, यहाँ पे हम कॉपी कर लिए, ठीक है, कॉपी कर लिए। कॉपी करने के बाद फिर से हम सर्च बार में आते हैं। सर्च बार में आने के बाद ये वाली वेबसाइट आपको यहाँ पे सर्च बार में सर्च करना है। उसके बाद सिंपली इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए आपका जो ना इस तरह का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे आपको जिसको कॉपी किए हो, जिस टेक्स्ट को, टेक्स्ट को यहाँ पे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जिस वॉइस में आप रखना चाहते हो, जिस वॉइस में आप जनरेट करना चाहते हो, चलो हम लेडीज वॉइस में रखना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपका वॉइस यहाँ पे आ चुका है। यहाँ पे आप प्ले करके सुन भी सकते हो। तो चलो हम यहाँ पे अभी प्ले नहीं करने वाले हैं, तो यहाँ पे आप प्ले करके सुन सकते हो। सिंपली से यहाँ से आप इस वॉइस को यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से इस वॉइस को आसानी तरीके से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो चलो इस वॉइस को हम डाउनलोड कर लिए। डाउनलोड करने के बाद फिर से हम यहाँ पे सर्च बार में आ चुके हैं। सर्च बार में आने के बाद अब भी सिंपली सी क्या करना है, अब भी जिस वॉइस को आप जनरेट किए हो, जिस इमेज को आप डाउनलोड किए हो, तीनों चीज़ को मिला के एक वीडियो बनाना है। तो सिंपली सी एक वेबसाइट पे आना है। जैसे हम यस पे क्लिक कर दिए तो ये वाली वेबसाइट आपको अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र में सर्च कर लेना है। जैसे वाली वेबसाइट आप सर्च करोगे सिंपली सी इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो पहला, पहला वेबसाइट पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप पहला वेबसाइट पे क्लिक करते हो तो कुछ इस तरह का ऑप्शन आपके सामने आ जाता है। तो ये वीडियो मैं पहले बना के रखा हूँ, तो इस पर हम कुछ नहीं करना है। तो चलो यहाँ पे देखिए जनरेट वीडियो पे आपको क्लिक करना है। जनरेट वीडियो पे जैसे आप क्लिक करोगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे प्लस के निशान पे आपको क्लिक करना है। जैसे प्लस के निशान पे क्लिक करोगे तो जिस इमेज को आप डाउनलोड करके रखे हो उस इमेज को यहाँ से आपको ले लेना है। तो चलो ये इमेज हम यहाँ से ले लेते हैं। इस इमेज को लेने के बाद यहाँ से डन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे हमारा इमेज देख सकते हो एआई वाले इमेज जो है यहाँ पे हमारा इमेज आ चुका है। तो सिंपली सी ये हमारा इमेज आ चुका है। तो अभी इसको क्या करना है, यहाँ पे देखिए थोड़ा सा जूम करते, जूम करने के बाद यहाँ पे एरो का ऑप्शन दिख रहा है। इस एरो के ऑप्शन पे आपको इस तरीके से क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए ऑडियो अपलोड ऑडियो आ जाता है। तो यहाँ ऑडियो पे क्लिक करना है। जहाँ पे आपका ऑडियो एआई वाले जो वॉइस आप जनरेट करके रखे हो इस वॉइस पे क्लिक कर देना है। जो भी आपका एआई वाले वॉइस है तो यहाँ से आपको वॉइस ले लेना है, जो भी वॉइस है आपका। अगर वीडियो से अगर वॉइस आप लेना चाहते हो तो वीडियो से भी ले सकते हो। जै-, जैसे हम इस वीडियो से लेने वाले हैं, इस वीडियो पे आपको क्लिक कर देना है। तो अभी देखिए वीडियो से नहीं आ रहा है, तो अभी वॉइस पे हम क्लिक करते हैं। किसी भी एक वॉइस को आपको यहाँ से ले लेना है। तो चलो इस वॉइस पे हम क्लिक कर दिए। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा सर्च ले रहे हैं। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा सर्च लेने के बाद यहाँ पे 10 से 5 सेकंड का वेट करना पड़ता है। तो यहाँ से सिंपल इसी हो चुका है। ये वीडियो देख सकते हो कितना लंबा बन चुका है, 3 मिनट 27 सेकेंड का आ चुका है। तो अभी यहाँ पे हमें शॉर्ट वीडियो बनाना है, तो ओनली ये 59 सेकेंड से नीचे ही रहने वाले, ऊपर नहीं होने वाला ये वीडियो। तो अभी यहाँ पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे, यहाँ पे क्लिक करने के बाद सिंपली सी आपका यहाँ पे जैसे यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो आपका वीडियो सिंपली सी आपका वीडियो यहाँ पे आ जाएगा। तो इस वीडियो पे क्लिक करके और यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, तो डाउनलोड पे क्लिक करके आप अपने वीडियो को यहाँ से सेव कर लेना। सिंपली सी आपका एआई वाले वीडियो आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। तो इस तरीके से आप भी अपने स्मार्टफोन से एआई वाले वीडियो को बना सकते हो आसानी तरीके से, और किसी भी सोशल मीडिया पे इस वीडियो को अपलोड करके किसी भी सोशल मीडिया को ग्रो कर सकते हो आसानी तरीके से। उम्मीद है वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और इस चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को ऑल पे सेट कर देना। जब भी मैं यूट्यूब से रिलेटिव वीडियो बनाऊँ सबसे पहले आप लोग को नोटिफिकेशन देखने को मिलने वाला है।